हेलो किसान भाइयों, नमस्कार। जहां तक भी देश विदेश में हिंदी भाषा की बात पहुंच रही है, उन किसान भाइयों को, सभी देशवासियों को हमारे इस YouTube channel Kheti discovery 29 में हार्दिक अभिनंदन है। तो किसान भाइयों, आज हम बात करने जा रहे हैं किसान पेंशन योजना की। जी हाँ, केंद्र सरकार की योजना है ये, यानी कि pm kisan mandhan yojana. इस योजना के तहत पूरे देश के अंदर अभी तक बीस लाख इकतालीस हज़ार किसान अपना रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं और इस पेंशन के तहत किसानों के खाते में छत्तीस हज़ार रुपये सालाना सीधे उनके खाते में पैसे सरकार देगी। तो इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, हम पूरे विस्तार पूर्वक इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि रजिस्ट्रेशन कहाँ से होगा, कैसे होगा, डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए, क्या-क्या शर्तें हैं, किन नियमों के तहत होगा और कितनी एकड़ ज़मीन वाले को ये स्कीम मिलने वाली है, और अगर बीच में छोड़ देते हैं तो भी इसके क्या सिस्टम है, पूरा विस्तार पूर्वक आप मैं डिटेल से आज आपको बताऊंगा। तो इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें वीडियो को और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारी नेक्स्ट वीडियो जो भी, क्योंकि हम सिर्फ और सिर्फ किसान के हित की वीडियो डालते हैं, तो हमारी वीडियो की जो इन्फॉर्मेशन है सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो सबसे ज़रूरी है कि हर इस वीडियो देखने वाले को मैं बहुत ही संजीदा दिल से कहना चाहता हूं, बड़े ही निम्रतापूर्वक शब्दों से कहना चाहता हूं, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने रिश्तेदार सज्जन मित्रों तक ये वीडियो भेजें, शेयर करें, क्योंकि हम सारा दिन वीडियो देखते हैं, सारा दिन नेट पर रहते हैं, कुछ ना कुछ इधर उधर का भेजते ही रहते हैं, लेकिन उससे हमें निजी तौर पे कोई फ़ायदा होने वाला है नहीं। लेकिन इस वीडियो से हो सकता है कोई मजदूर, किसान, गरीब बेचारा हालात का मारा हो और आपकी इस वीडियो का इंतज़ार कर रहा हो, अगर आप ये वीडियो भेज देंगे उस किसान तक पहुंच जाएगी, तो वो किसान इस वीडियो का फ़ायदा उठा लेगा, सरकार की इस पॉलिसी स्कीम का फ़ायदा उठा लेगा, क्योंकि वो किसान ही है जिसके सिर के ऊपर पूरी दुनिया तांडव कर रही है। अगर किसान ना हो तो ये वजूद ना हो, क्योंकि हर इंसान के पेट लगा है और पेट में चाहिए खाना, और किसान के बगैर ये खाना आने वाला नहीं है। वो एक चैनल चलता है टीवी पे, उसमें कहते हैं कि तू क्या जाने एक चुटकी सिंदूर की कीमत। उसी तरह मैं कहना चाहता हूँ, वीडियो को नहीं कुछ इस तरह करना चाहते, समझते हैं कि फजूल है, तो मैं उसको कहना चाहता हूँ कि ए मेरे मित्र, ए मेरे भाई, तू क्या जाने किसान की मिट्टी की खुशबू क्या होती है। तो चलो इसके साथ ही इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और पूरा लास्ट तक देखें, ताकि हर किसान बेचारा गरीब हो सकता है किस स्थिति में बैठा हो उस वीडियो का फ़ायदा उठा सके। इतनी मेहरबानी ज़रूर, मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट आपसे, इतनी मेहरबानी ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलते हैं, आगे बढ़ते हैं और विस्तारपूर्वक चर्चा करते हैं कि स्कीम के सिस्टम और नियम क्या है। केंद्र सरकार ने उन किसानों को ध्यान में रखते हुए ये स्कीम लॉन्च की है जो किसान सिर्फ और सिर्फ खेती पर निर्भर हैं, उनके आजीविका का कोई और साधन नहीं है, सो उनके लिए किसान पेंशन योजना यानी कि pm kisan mandhan yojana पेंशन योजना सरकार ने लॉन्च की है, जिसके तहत अभी तक पूरे देश के अंदर बीस लाख इकतालीस हज़ार किसान अपना रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं। और इस स्कीम के तहत जिन किसानों ने अपना रजिस्ट्रेशन करवा लिया है उनको सरकार छत्तीस हज़ार रुपये पेंशन सालाना देगी। इस योजना के तहत अभी तक छः लाख अठतीस हज़ार महिलाएं भी अपना रजिस्ट्रेशन करवा चुकी हैं, यानी कि वुमेन फार्मर्स। ये योजना खासकर उन गरीब किसानों के लिए है जिनके पास आजीविका का कोई और साधन नहीं है। इस योजना के तहत हरियाणा ने सबसे ज़्यादा एक नंबर पे सवा चार लाख किसानों ने अपना रजिस्ट्रेशन करवा लिया है। बिहार दूसरे नंबर पर है। बिहार के अंदर तीन लाख किसानों ने अपना बुढ़ापा सुरक्षित कर लिया है और झारखंड, यूपी ने भी ढाई ढाई लाख लोगों ने, किसानों ने अपना रजिस्ट्रेशन इसमें करवा लिया है। इस स्कीम के तहत 26 से 35 साल के किसानों ने सबसे ज़्यादा दिलचस्पी दिखाई है। यह स्कीम 18 साल से लेके 40 साल तक के किसानों के लिए है, जो कि 18 साल तक उम्र वालों को पचपन रुपये और 40 साल तक उम्र वालों को 200 रुपये सालाना इसका अंशदान करना होगा, जो कि उनकी उम्र पर निर्भर करता है। जिनकी उम्र 18 साल है उनको पचपन रुपये महीना या 660 रुपये सालाना देने होंगे और जिनकी उम्र 40 साल है उनको 200 रुपये महीना या चौबीस सौ रुपये सालाना इसका अंशदान देना होगा, जिसके तहत उनका जो पेंशन का सिस्टम है वो बनाया जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, जिसके तहत ही आपको छत्तीस हज़ार रुपये सालाना साठ साल के बाद जो पेंशन है वो मिलती रहेगी। कैसे होगा रजिस्ट्रेशन? स्कीम का लाभ लेने के लिए किसानों को कॉमन सर्विस सेंटर यानी कि सीएससी पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। रजिस्ट्रेशन के लिए आधार कार्ड, खसरा खतौनी, दो फोटो और बैंक की पासबुक की आवश्यकता पड़ेगी। रजिस्ट्रेशन के लिए आपको किसी तरह की कोई फीस नहीं देनी होगी। रजिस्ट्रेशन के बाद आपका पेंशन यूनिक नंबर बनाया जाएगा और पेंशन कार्ड बनाया जाएगा। पेंशन के लिए योग्यता क्या होगी? नेशनल पेंशन स्कीम, कर्मचारी राज्य बीमा निगम यानी कि ईएसआईसी स्कीम व कर्मचारी भविष्य निधि ईपीएफओ में शामिल लोग इसके पात्र नहीं हो सकते। किसान की 60 साल की उम्र होने के बाद तीन हज़ार रुपये पर मंथ किसान को पेंशन दी जाएगी। अगर किसान की मृत्यु हो जाती है तो उसकी पत्नी को जो 50 परसेंट पंद्रह सौ रुपये पर महीने के जो है पेंशन उसकी पत्नी के खाते में सेंट्रल गवर्नमेंट से डाली जाएगी। सबसे ज़रूरी बात यह है कि अगर कोई किसान, शंका यही रहती है हर किसान के मन में, अगर कोई किसान इस स्कीम को बीच में छोड़ देता है तो उसका पैसा नहीं डूबेगा। उसके पैसे का जो ब्याज है, जो सेविंग अकाउंट में हमें ब्याज मिलता है, उस हिसाब से ब्याज जो है उस पैसे का, जमा पैसे का किसान को मिलता रहेगा। अब आखिरी और ज़रूरी वो बात जिसकी हर किसान के मन में शंका है ये वीडियो देखने के बाद कि ये स्कीम किन को मिलेगी। 18 साल से 40 साल के उन सीमांत किसानों के जिनके पास आजीविका का और कोई साधन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ वो खेती पर निर्भर हैं, वो 5 एकड़ वाले किसान या 2 हेक्टेयर भूमि के किसानों को ये स्कीम मिलने वाली है। इससे ऊपर के किसानों को ये स्कीम नहीं मिलेगी। तो ये थी पूरी जानकारी। अगर किसी तरह की कोई शंका हो तो आप डिस्क्रिप्शन में सवाल कर सकते हैं, उसका मैं जवाब आपको दे दूंगा। सो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप, यूट्यूब पर वायरल करें ताकि इस वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई स्कीम का लाभ ले सकें। ये बहुत बड़ा पुण्य का काम है, क्योंकि हो सकता है कोई मजबूर किसान इस चीज़ का इंतज़ार कर रहा हो और उसके पास प्रॉपर पूरी जानकारी ना हो, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं, ये बहुत बड़ा पुण्य का काम होगा। इसी के साथ हम नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ रूबरू होंगे। तब तक के लिए जय हिंद।